हेलो दोस्तों, मेरा नाम है अक्षय और आज के इस वीडियो में हम जानने वाले हैं Instagram के ऊपर सेलिंग कैसे करें। 10 प्लस टिप्स आज मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ, 10 प्लस स्टेप्स बताने वाला हूँ जिसके थ्रू आप Instagram के ऊपर सेल कर सकते हो, अपने बिजनेस को और ज़्यादा बढ़ा सकते हो। अगर आपके पास फॉलोअर्स कम है तब भी आप इस टेक्निक का यूज करके अच्छे खासे अर्निंग कर सकते हो, अच्छी खासी सेलिंग कर सकते हो। सबसे पहले एक क्लियर बात करा दूं, बहुत सारे लोगों को लगता है कि हमको सेलिंग करने के लिए या फिर हमको Instagram के थ्रू पैसे अर्न करने के लिए हमको 10,000 फॉलोअर्स ही चाहिए, ऐसे बहुत लोगों को लगता है, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है। अगर आपके पास 2,000 फॉलोअर्स है, 3,000 फॉलोअर्स है, फिर भी एक सही माइंडसेट के साथ, सही मेथड के साथ, सही स्ट्रैटेजी के साथ आप क्या कर सकते हो, अर्निंग कर सकते हो। तो ऐसा इसमें ऐसा कुछ नहीं है, आपको सिर्फ चाहिए कि proper, you need only right strategy, you need only right method. अगर आपको मेथड पता है तो आप अच्छे खासे 10,000 आपके फॉलोअर्स नहीं है फिर भी अर्निंग कर सकते हो। अब देखो स्टेप नंबर 1 में क्या आता है। स्टेप नंबर 1 में आता है आपका क्लियर your निश। इसका मतलब क्या है, आपका निश क्लियर होना चाहिए। अगर मैं डिजिटल मार्केटिंग के कोर्सेज सेल करता हूं, अगर मैं आपको डिजिटल मार्केटिंग बेसिकली सिखाता हूं, तो ये मेरा एक क्लियर निश है। आपको कल परसों इस चैनल के ऊपर कभी डांस के वीडियो नहीं आएंगे, कुकिंग रिलेटेड वीडियो नहीं आएंगे या cricket related, gaming related video नहीं आएंगे। क्यों? क्योंकि मेरा निश क्लियर है, मेरा टॉपिक क्लियर कि भाई मुझे डिजिटल मार्केटिंग ही सिखाना है। तो ये आपका निश क्लियर होना चाहिए। बहुत सारे लोग कर, क्या करते हैं, कुछ बिजनेस स्टार्ट कर देते हैं, फिर पता चलता है इसमें तो उनको प्रॉफिट हो ही नहीं रहा, तो उसी बीच में कोई अलग बेसिकली धंधा स्टार्ट कर देते हैं। मतलब ये मल्टीपल निश हो जाता है ना, कभी भी एक पेज के ऊपर ढेर सारे वीडियो अपलोड नहीं करने चाहिए, आपका निश क्लियर होना चाहिए, ठीक है ना। ये हो गया step number 1। Step number 2, optimise your bio. सबसे पहला इंप्रेशन होता है बायो का, आपका बायो ऑप्टिमाइज होना चाहिए। अब आपका बायो कैसे ऑप्टिमाइज करें, पूरा वीडियो मेरे यूट्यूब चैनल पे अवेलेबल है, पूरी प्लेलिस्ट अवेलेबल है, मोर देन 30 प्लस वीडियोस उसमें मैंने बता रखे हैं, तो जरूर देख लेना। क्योंकि क्या होता है ना, जब भी किसी का हम Instagram अकाउंट ओपन करते हैं तो सबसे पहला जो नजर पड़ती है वो पड़ती है इसके ऊपर, बायो के ऊपर। तो आपका बायो वेल मेंटेन होना चाहिए। यहाँ पे देखो मैंने क्या लिखा है बायो में कि I teach people how to grow on social media, author of award winning book, और इसमें मैं ये हूँ, सर्टिफाइड हूँ एड में, और then क्या लिखा है मैंने, लर्न फ्री Instagram मार्केटिंग। यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आप मेरे यूट्यूब चैनल के ऊपर चले जाएंगे। तो एक क्लियर निश आपको यहाँ से पता चल जाता है, क्लियर बायो आपको यहाँ पे पता चल जाता है। तो आपका बायो ऑप्टिमाइज होना चाहिए। इसके अंदर आप देखोगे ना थोड़े बहुत ये आइकॉन्स भी ऐड किए हुए ताकि आपका बायो प्रॉपर लगता है, अट्रैक्टिव लगता है। सभी चीजें डिटेल में वीडियो में बताई हुई है कि बायो को कैसे ऑप्टिमाइज करें, तो वीडियो जरूर देख लेना, मेरे यूट्यूब चैनल के ऊपर आपको मिल जाएगा। Point number 3, create a content strategy. आपका एक कंटेंट प्लान होना चाहिए। कंटेंट प्लान मतलब कि मन आया कुछ भी आप डाल दिया वीडियो, आज मन कर रहा है Instagram के लिए डालू तो डाल दिया, कल मन कर रहा है मुझे भैया वेबसाइट के रिलेटेड वीडियो डालना है तो डाल दिया, ऐसे चीज़ नहीं होनी चाहिए। एक प्लान रेडी करो, एक प्लान रेडी करो। देखो अर्निंग करना बहुत आसान है, लेकिन उसके लिए मेहनत भी उतनी करनी पड़ती है, उसके लिए भी प्लानिंग करनी पड़ती है। जैसे कि मंडे है आज मुझे कौन सी पोस्ट डालना है, सैटरडे के दिन मुझे कौन सी पोस्ट डालना है, संडे के दिन मुझे कौन सा वीडियो डालना है, ये सभी आपका मेंशन होना चाहिए पूरा अच्छे से। जैसे कि आप संडे को रील डालोगे तो मंडे को एक कैरोसेल वाली पोस्ट डालना है और फिर मंगलवार को मैं कोई अच्छा वीडियो डालूंगा, फिर रील डालूंगा। ये सभी आपके पास क्या होना चाहिए, इसका प्लानिंग होना चाहिए। अभी 15 अगस्त है, 15 अगस्त को कौन सा पोस्ट डालना है, ये सभी चीजें जो होती है ना, ये आपको पहले से प्लानिंग करके रखनी चाहिए। अब प्लानिंग के लिए कौन सा टूल यूज करते हैं उसके लिए भी मेरे यूट्यूब चैनल के ऊपर वीडियो है, तो जरूर आप देख लेना। अब आता है स्टेप नंबर 4, सोशल प्रूफ। आपको यहाँ पे सोशल प्रूफ भी दिखाना है कि भैया सोशल मीडिया में भी हम एक्टिव है, वहां पे भी हमारे पास बहुत अच्छे अच्छे ऑडियंस हैं, ये आप दिखा सकते हो। Point five, engage 3-4 hours with other accounts. आपको एंगेज भी रखना है, आपको मतलब एंगेज भी करना है। एंगेज मतलब कि बाकी के सेम निश वाले अकाउंट के ऊपर जाना, उनके पोस्ट के ऊपर कमेंट करना, लाइक करना, ये आपको करना है डेली का। देखो मेहनत भरा काम है, लेकिन करोगे तो रिजल्ट भी उस टाइप का आएगा, ठीक है ना। एंगेज करना है, एंगेज में स्पैम नहीं करना। बहुत सारे लोग स्पैम करते हैं, नाइस पोस्ट, गुड पोस्ट, इस टाइप के कमेंट करते हैं। देखो प्रॉपर वैल्यूएबल कमेंट करोगे तो आपको एक अच्छा रिस्पॉन्स मिलेगा। इसीलिए दिन के कम से कम 2 या 3 आवर्स अगर आपके पास है तो जरूर बड़े-बड़े जो अकाउंट्स हैं आपके निश के रिलेटेड, वहां पे जाके उनके यहाँ पे कमेंट जरूर किया करें, उनके साथ एंगेज जरूर आप हो, ठीक है। नंबर 6 क्या आता है, tell people what you offer. आप क्या ऑफर कर रहे हैं लोगों को बताओ। अगर आप कोई कोर्स सेल कर रहे हो, अगर आप कोई सर्विस सेल कर रहे हो, अगर आपका कोई प्रोडक्ट सेल कर रहे हो तो लोगों को पहले बताओ। बहुत सारे लोग अभी भी मैं देखता हूँ कि शर्माते हैं वो कुछ सेल करने के लिए। देखो भैया, अगर आपके पास स्किल है तो शर्माओ मत, अगर आपका प्रोडक्ट में दम है तो शर्माओ मत, जल्दी से उसको अपने लोगों के सामने लेके आओ, ठीक है ना। मतलब कि tell people what you offer, आप क्या ऑफर कर रहे हो। आजकल मार्केट में कुछ भी सेल कर सकते हो, आप जरा गूगल करके देख लेना कि नहाते कैसे, खाना कैसे खाते हैं, इसके ऊपर भी मार्केट में कोर्सेज अवेलेबल है। रात को अगर किसी को नींद नहीं आती तो रात को गहरी नींद में कैसे नींद कैसे ले, इसके ऊपर भी मार्केट में कोर्सेज अवेलेबल है। कहने का मतलब है दिमाग है आपके पास तो आप कुछ भी चीज सेल कर सकते हो, लेकिन प्रॉपर माइंडसेट के साथ आपको करना है। तो इस बात का हमेशा ध्यान रखो, कभी भी अपने कुछ प्रोडक्ट को किसी को बताते समय, उसकी प्राइस बताते समय घबराइए मत और बेसिकली मतलब शर्माइए मत। मतलब बहुत सारे लोग करते नहीं है, तो आपको करना सीखिए, सेलिंग करना सीखिए। पता नहीं सेलिंग करने में क्यों इतना लोग मतलब अच्छा नहीं लगता उनको, लेकिन देखो सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है सेलिंग, इसके थ्रू ही लोग अमीर बनते हैं, ठीक है। तो अब आते हैं हमारे 7 नंबर के ऊपर। 7 नंबर के ऊपर speak about the problems, problem के बारे में स्पीक करिए, देन अपना प्रोडक्ट उनको सेल करिए। देखो बहुत सारे लोग क्या करते हैं, खुद की ही प्रोडक्ट की बेसिकली तारीफ करते हैं। जाहिर सी बात है खुद के प्रोडक्ट की तारीफ तो करनी ही चाहिए, लेकिन सामने वाले का प्रॉब्लम क्या है वो देखो और उसको आइडेंटिफाई करो और then उसके प्रॉब्लम को सॉल्व करने वाला प्रोडक्ट उसको सेल करो। जैसे कि डिजिटल मार्केटिंग का ही मैं एक आपको एग्जांपल देता हूँ। डिजिटल मार्केटिंग में क्या है, इसमें फेक चीज़ बहुत ज़्यादा होती है, लोग पैसे ले लेते हैं और फिर सिखाते हैं बेसिक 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 चीज़ें। तो ये क्या है, ये एक लोगों का प्रॉब्लम है जो कि मैंने देखा मार्केट में। अब इसके ऊपर सोल्यूशन क्या होगा कि भैया जो लोग प्रोवाइड कर रहे हैं ना, हमको क्या करना है, हमको भैया एडवांस सिखाना है। भैया अगर तुम मुझे दे रहे हो टेन थाउजेंड तो आपको ट्वेंटी थाउजेंड का मैं आपको अच्छे से वैल्यू दूंगा, प्रॉपर वे में दिखाऊंगा, प्रैक्टिकल चीजें बताऊंगा। ये आपको करना है। अब आप देखोगे मार्केट में तो सिर्फ थ्योरेटिकल ही चीजें चलती है, ये वो बस, ये क्या है, एक प्रॉब्लम है। थ्योरेटिकल चीजों के कारण लोग आगे नहीं बढ़ रहे हैं, ठीक है ना। तो ये क्या है, एक मार्केट का एक प्रॉब्लम है। तो इसके ऊपर सोल्यूशन क्या है, इसके ऊपर सोल्यूशन ये रहेगा कि मैं मार्केट में आऊं और प्रैक्टिकल चीजें सिखाना स्टार्ट कर दूं। समझ में आ रहा है ना। ये एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है डिजिटल मार्केटिंग का। वेबसाइट कैसे बनाते हैं लोगों को पता है, डोमेन वगैरह सब पता है, लेकिन प्रैक्टिकली वेबसाइट कैसे बनाते हैं नहीं पता। क्यों? क्योंकि प्रैक्टिकली नॉलेज की कमी है। वही सर्टिफिकेट के पीछे भाग रहे हैं और प्रैक्टिकल नॉलेज झीरो है, ठीक है ना। तो ये मुझे समझ में आ रहा है कि मार्केट में ऐसे ऐसे प्रॉब्लम है, तो उसके ऊपर मैं सोल्यूशन के फॉर्म में मेरा प्रोडक्ट, मेरी सर्विस, मेरे कोर्सेस उसको दे दूंगा। कहने का मतलब है आपकी फील्ड अलग कोई भी होगी, हर एक फील्ड में प्रॉब्लम होते हैं। अगर आपकी अलग फील्ड है, ठीक है ना, उसमें भी उसमें भी कुछ ना कुछ प्रॉब्लम होगी। अगर आप ज्वेलरी सेल करते हो, ड्रेसेस सेल करते हो, कपड़े सेल करते हो और कुछ भी आप सेल करते हो ना, उसके फील्ड में भी कुछ ना कुछ लोगों के प्रॉब्लम होती ही होते हैं। तो आइडेंटिफाई करो और उसके बदले में अपना प्रोडक्ट उनको सेल करो और कुछ फ्री की चीजें भी उनको सेल करो जिसके थ्रू भैया उनकी मतलब कि हेल्प हो जाए। मैं डायरेक्टली क्लियर वे में आपको बोलता हूँ, कोई घुमा फिरा के नहीं। यहाँ पे मैं बहुत सारे फ्री में वीडियो डालता रहता हूँ और आगे भी डालूंगा। अब इसके चक्कर में क्या होता है, लोगों को मेरी टीचिंग पसंद आती है, ईजी जो मैं बहुत ईजी लैंग्वेज में बताता हूँ वो लोगों को पसंद आती है, और फिर लोग जो मेरा बायो में या फिर कहीं पे मेरा कॉन्टैक्ट नंबर होता है उसके थ्रू लोग कॉल करते हैं और मेरे पेड कोर्सेज जो होते हैं वो खरीद लेते हैं। अब वो क्यों खरीद रहे हैं, सिंपल सी बात है ना, आप उसको उनको मुझे ट्रस्ट दिलाने का कोई ये काम ही नहीं है, क्योंकि यूट्यूब के ऊपर, इंस्टाग्राम के ऊपर ढेर सारे फ्री में वीडियो अवेलेबल है, वो देख के वो समझ जाते हैं कि मैं कैसे पढ़ाता हूँ, और उसके बाद उनको नीड होगी तो वो आके मेरे से कोई भी कोर्सेज या जो चीज़ें वो खरीद लेंगे। तो कहने का मतलब क्या है, फ्री की चीज़ें पहले दीजिए लोगों को, ट्रस्ट दिलाने के लिए फ्री की चीज़ें दीजिए। फ्री की चीज़ों चीज़ें दोगे लोगों को तो लोग समझेंगे कि आप कैसे पढ़ाते हो, कैसे क्या करते हो, इसीलिए फ्री की चीज़ें सबसे पहले ऑफर करना, ठीक है। फिर देखते हैं नाइन में क्या है। नाइन में आता है give the amazing offer and start selling. Offer best role play करता है सेलिंग में। मैंने पहले भी बता दिया है आपको, ऑफर बेस्ड होना चाहिए। आपको बेसिकली मैंने एक एग्जांपल भी दिया था, एक बार फिर से मैं रिपीट कर देता हूं। अगर मैं कोई 499 का कोर्स सेल करता हूं इंस्टाग्राम मार्केटिंग का, ओके, तो मैं सिंपल सा ऐसे बोल सकता हूं कि सर ये लीजिए इंस्टाग्राम मार्केटिंग का कोर्स जिसकी प्राइस 499 है। ये एक सिंपल हुआ। अब इसको देखो मैं ऑफर में कैसे कन्वर्ट करता हूँ। सर ये लीजिए मेरा इंस्टाग्राम मार्केटिंग का कोर्स जो कि प्राइस है अभी 1000, लेकिन आपको ऑफर में सिर्फ 500 का मिल रहा है, प्लस मेरा कंसल्टेंसी का और या फिर मेरी कोई ई बुक आपको फ्री में मिल जाएगी। तो ये हुआ ऑफर।
ऐसे ऑफर आपको देनी है। मतलब कि क्या हो रहा है इसमें, बंदा क्या सोचेगा, अरे ये तो प्रोडक्ट 1000 का है, अभी मुझे मिल रहा है सिर्फ 500 में, और 500 के साथ साथ फ्री में सर की ई बुक भी मिल रही है। समझ में आ रहा है ना, ई बुक भी मिल रही है। तो ये होती है ऑफर। प्रॉपर वे में ऑफर दिया करो ताकि लोग अट्रैक्ट हो। और ऑफर के अंदर ना इमरजेंसी क्रिएट करो। It means कि ये जो ऑफर है ना सिर्फ भाई साहब 24 घंटे के लिए, 24 घंटे के बाद ऑफर नहीं रहेगी, फिर रेगुलर प्राइस में 1000 में तुमको कोर्स लेना पड़ेगा। तो इस टाइप के दिमाग से खेला खेलना स्टार्ट करो। ऑफर रिलेटेड भी वीडियो है मेरे यूट्यूब के ऊपर, सेलिंग रिलेटेड देखोगे ना पूरे वीडियो मिल जाएंगे, बस वो देख के आपको प्रैक्टिकली अप्लाई करना है। अब आती है लास्ट स्टेप के ऊपर, 10, be real and never give up. Be real मतलब कि रियल रहो, भले तुम्हारे सेल आए या ना आए फर्क नहीं पड़ता, बट रियलिटी के ऊपर कायम रहो, रियल रहो। ओके, बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं किसी का कोर्स ले लेते हैं तो फिर भैया टाटा बाय बाय, ना ही उसकी प्रॉब्लम सॉल्व करते ना ही कुछ सॉल्व करते। ऐसे करोगे तो कभी टिक नहीं पाओगे, थोड़ा बहुत अर्निंग कर लोगे लेकिन डूब जाएगा मार्केट। इसीलिए रियल रहो। अगर किसी को तुम 10 रुपए की भी चीज सेल कर रहे हो ना तो 10 रुपए की उनको प्रॉपर वैल्यू दो, दोबारा बंदा तुम्हारे पास ही आना चाहिए। ये ऐसी मार्केटिंग करो। स्टार्टिंग में जब मैं आया था मैंने 99 का भी कोर्स स्टार्ट किया था, उसके अंदर मैं इंस्टाग्राम मार्केटिंग का पढ़ाता था, बेसिकली 499 का भी मैं पढ़ाता था, बट जो भी मैं पढ़ाता था उसके अंदर ढेर सारी मैं वैल्यू देता था। आज भी हमारे वो स्टूडेंट जो मैंने स्टार्टिंग में जो सेल किए थे कोर्सेज, अभी भी मेरे साथ कनेक्ट है, अभी भी उनके जो फीडबैक है प्रॉपर वे में ही है। क्यों? क्योंकि मैंने उतनी उनको वैल्यू दी। फ्री में मैं इतनी वैल्यू देता हूँ तो उस टाइम बेसिकली यूट्यूब के ऊपर कम एक्टिव था, कोर्स में ज़्यादा बनाता था, तो कोर्सेज में भी बहुत सही से मैं वैल्यू देता था। तो घुमा फिरा के कहने का ये मतलब है, अगर आपका प्रोडक्ट 10 रुपये का भी क्यों ना हो उसमें वैल्यू दो। अगर सामने से कुछ प्रॉब्लम आता है उसके प्रोडक्ट में तो उनको जल्दी से उनको उस प्रॉब्लम का सोल्यूशन बताओ। कुछ कुछ अगर उनको दिक्कत आती है तो जल्दी से वो दिक्कत को सॉल्व करो। ये करोगे तो लम, लंबे टाइम तक तो लंबे टाइम तक आप इस मार्केट में टिक पाओगे। आज भी मेरे पास डिजिटल मार्केटिंग की कोर्सेज जो है, एक ही हमारा कोर्स है पूरा बड़ा वाला, जिसको भी लेना है वो ले लेते हैं, डायरेक्टली ले लेते हैं। क्यों? क्योंकि भैया इतना सारी चीज़ें हमने हमने मेंटेन करके रखा हुआ है। जस्ट भैया बी रियल, रियल रहो, सेल आया ना आए, अपने जो काम होता है ना उसके ऊपर बेसिकली ठाम रहो और नेवर गिव अप। यहाँ पे देखो नेवर गिव अप, इतने सारे आपने जो चीजें देख ली, I hope आप तक अभी तक आप इस वीडियो में टिके होंगे, क्योंकि बहुत सारे लोग भाग जाते हैं, इस पूरे वीडियो नहीं देखते, मुझे सब पता है। अगर आप यहाँ तक टिके होंगे तो पूरे जो आप इस स्टेप है ना आप ट्राई करोगे, अप्लाई करोगे तो तुरंत रिजल्ट नहीं आएगा। आप अप्लाई करोगे, आप ऑब्जर्वेशन करोगे, अच्छा तो सर ने बताया था मैंने तो ऐसे कर लिया, अब मैं इसको देखूंगा मेरे प्रोडक्ट ले ले रहे ले रहे हैं कोई या नहीं ले रहे हैं, ले रहे हैं तो अच्छी बात है, अगर नहीं ले रहे तो क्या अपने अंदर ऐसे प्रॉब्लम है और ढूंढो, अपने अंदर क्या प्रॉब्लम है ढूंढो, आइडेंटिफाई करो और आगे बढ़ो। रुकना नहीं है, आगे बढ़ना है। यही होती है सेलिंग, सबसे डिफिकल्ट चीज होती है, बट प्रॉपर वे में जाओगे, स्टेप बाय स्टेप जाओगे तो मजा आएगा। ओके, इसमें फिर मजा आने लग जाएगा आपको।
स्टेप बाय स्टेप काम करोगे तो देखो जो पूरी चीज़ें है आप इसको अप्लाई करोगे, अप्लाई करोगे तो अच्छा रिजल्ट आएगा, बुरा रिजल्ट आएगा, बुरा रिजल्ट आएगा तो आपको खुद देखना पड़ेगा प्रॉब्लम कहाँ पे है, मिस्टेक कहाँ पे हो देखना पड़ेगा, आइडेंटिफाई करना पड़ेगा, फिर से आगे बढ़ना पड़ेगा। ये एक सिंपल प्लान है। बहुत सारे लोग वीडियो देखते हैं, कुछ अप्लाई करते हैं, फिर भैया हार मान जाते हैं, अरे सर हो ही नहीं रहा, हो ही नहीं रहा। नहीं हो, नहीं होगा, ट्राई करते रहो। हमने तो Instagram के ऊपर मोर देन मैंने 200 प्लस सभी कंटेंट डाल दिया था, फिर भी मेरी ग्रोथ हो ही नहीं रही थी। बट प्रॉपर में फिर से मैंने वीडियो डाला, फिर लोगों को सही से ये करना स्टार्ट स्टार्ट कर दिया, गाइड करना स्टार्ट कर दिया। Instagram के ऊपर ऐड कैसे रन करते हैं वो मैंने लोगों को सिखाया, मैं खुद ऐड रन किया। देन क्या हुआ, इंक्रीज होते गए। इट मीन्स कि टाइम लगता है, कहने का मतलब है टाइम लगता है, बट एक बार अगर सही वे में आप चाहो ना, बहुत अच्छा रिजल्ट आपको आता है। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही था। अगर ये वीडियो आपको थोड़ा सा भी अगर अच्छा लगे ना तो प्लीज़ इसको एक लाइक जरूर करिए, क्योंकि क्या होता है ना, एजुकेशनल रिलेटेड जितने भी वीडियोस होते हैं ना वो बहुत कम लोग देखना पसंद करते हैं, ठीक है ना। तो इसीलिए क्या होता है ना, इसके ऊपर ज़्यादा व्यूज़ भी नहीं आते। ओके, तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर एक लाइक तो बनता है, एक ज़रूर लाइक करिए। और आपका इतना कीमती समय देने के लिए आप सभी का thank you, thank you, thank you.